ओके ठीक है नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग हमारा यूटूब चैनल में आपका बहुत सारा सुवागत है मेरा नाम है गुपाल तो दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे इमेच भीव को अपक्रॉप कर सकते हैं अपने हिसाब से राउंड या स्कॉयर कर दिखिएगा दोस्तों तभी आपको समझ में आएगा ठीक है complete चीजे तो चलिए दोस्तों आज का इस moment को start मारते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम credit देते हैं आप इनहें सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों पूरा सपोर्ट कीजिएगा ये अबार्जेक्ट सावर के लिए और आप यहाँ पर अपना फिरी ली जैसा मर्जी आप यहाँ पर क्रोप कर सकते है round square आप यहाँ पर image को क्रोप कर सकते है image को rotate कर सकते है उसके बाद क्रोप किया हुआ image को save कर सकते है तो इस तरह का activity है दोस्तों काफी simple project file है लेकिन बहुती काम का है ठीके दोस्तो फोटो एडिटिंग या फिर फ्रोफाइल पिक्चर जो एकाउंट बनाते है न वहाँ पर ये फोटो क्रॉपिंग का एक्टिविटी का इस्तिमाल होता है और भी बहुत सरे कामों में इस्तिमाल होता है तो आप ये प्रोजेक्ट फाइल को अगर कोई एरर आता है तो आपको क्या करना है दोस्तो आपको लाइब्रेरी जो है न मैं लाइब्रेरी का डाउनलोडिंग लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप दोस्तो लाइब्रेरी को चेंज कर दिजेगा ये जो लाइब्रेरी है न आप इसको डिलेट करक दुबारा आप यहां से GitHub में जाके डाउनलोड कर सकते हैं या डाउनलोड करने का जोरूत नहीं है मैं वीडियो का description में ये वाला library का zip file दे दूँगा आप इसको इस्तिमाल कर लिजेगा इसको delete करके दूसरा replace कर दीजेगा उसके बाद दोस्तों जो custom blocks है जो coding का custom blocks है वो भी ये देखिए जो custom blocks आप देख सकते है ये वाला image view guide का ये वाला तो ये भी मैं आपको दे दूँगा तो custom blocks को भी आप इसमें add कर दीजेगा आपको तो पता होगा ना कैसे add करना है अगर पता नहीं है तो comment किजेगा मैं बता दूँगा आपको तो custom blocks को पहले add कर लीजेगा पहले आप run करके देखिएगा अगर कोई error नहीं आता है तो कोई problem नहीं है तो आप custom blocks को add कीजेगा library को add कीजेगा उसके बाद आप run कीजेगा क्योंकि दोस्तो sketchware का जो version है ना जो app है पता नहीं आप कौन सा application इस्तिमाल कर रहे है आपका कौन सा device है अलग-अलग device में अलग-अलग काम करता है तो आप try करके देखिएगा दोस्तों ठीक है सबका अलग-अलग error आता है तो अगर आपका इसी तरह इसी तरह कोई problem नहीं आता है तो कोई problem नहीं आप चेक कर सकते है अगर error आता है तो आप library को और custom blocks को replace कर दीजएगा मैं video का description में आपको सभी का link मिल जाएगा ठीक है आप link का पर click कीजएगा तो आप download कर सकते हैं सभी file को आप download कर पाएँगे ओके दोस्तो यह project file को भी आप download कर पाएँगे custom blocks को library को सभी को download कर पाएँगे तो यहां से दोस्तो हम image को सबसे पहले pick कर लेते हैं दोस्तो यहां पर बहुत सारे images है दोस्तो हर हर महादेब का तो इन में से किसी को भी हम pick कर लेते हैं दोस्तो आप देख सकते हैं तो यह आपका इमेज यहां पर लोड हो गया है आप इस तरी के से दोस्तों जो है ना इमेज को क्रॉप कर सकते हैं इस तरी के सा पूरा क्रॉप कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा सा चाहिए तो थोड़ा सा भी आप इस तरी के से क्रॉप कर सकते हैं अगर आपको पूरा save कर सकते हैं यह save हो जाएगा ठीक है आप crop करते जाएंगे तो यह save होते जाएगा यह देखे तो इस तरीकी से दोस्तों आप देखे यह आपका कि ले तो नहीं बाबाई